Good morning all of you. ये जो मैंने आपको मोरल और हाइजीन का पेपर दिया था, आज मैं उसको आपको सॉल्व करके बताऊंगी। फर्स्ट है फिलिंग the blanks, जो आपको बॉक्स में दे रखे उससे फिल करना था आपको। We should wear footwear when we go out of the house. हमें हमेशा फुटवेयर मतलब चप्पल जूते पहनने चाहिए जब हम घर से बाहर जाते हैं। We should take bath every day. हमें जो है रोज़ नहाना चाहिए। We should trim our nails regularly. हमें जब भी लगे कि हमारे नाखून बड़े हैं उनको कट करना चाहिए। We should cover our nose while sneezing. जब हमें छींकते वक्त अपने नाकों को ढकना चाहिए। We should not put our fingers in our mouth. हमें जो अपने उंगलियों को मुंह में नहीं डालना चाहिए। ट्रू और फॉल्स लिखना है। We should wear clean clothes. क्या हमें साफ़ सुथरे कपड़े पहनने चाहिए? True. We should not cover our mouth while coughing. हमें जो अपने मुंह को नहीं ढकना चाहिए जब हम कफ करते हैं तो तो false. We should wash our hands before meals. हमें खाने से पहले हाथ धोना चाहिए। True. We should wash our hands after sneezing. हमें जो है हाथों को धो, धोना चाहिए जब हम छींकते हैं। True. We should wash our hands after going to the toilet. हमें बाथरूम से आने के बाद जो है हाथों को धोना चाहिए। ट्रू। सही आंसर पे टिक करना है। Washing your body with soap and water every day removes dirt and germs. हमें जो है रोज़ साबुन और वाटर पानी से अच्छे से शरीर को धोना चाहिए ताकि जो जर्म्स और बैक्टीरिया जितने भी होते हैं वो हट सके। You should wear clean. आपको जो है साफ़ सुथरे कपड़े पहनने चाहिए। We should respect our elder. हमें जो है बड़ों की रिस्पेक्ट करनी चाहिए। Food should be kept. Food को जो हमेशा कवर करके रखना चाहिए। We should be kind to. हमें किसके प्रति अच्छा व्यवहार करना चाहिए? ओनली ह्यूमंस, ओनली एनिमल्स। हमें जो दोनों के प्रति, तो एवरीवन। मैच करना है। We should wash our hands. हमें हाथ धोने चाहिए बिफोर एंड आफ्टर, खाने से पहले खाने के बाद दोनों। If we don't like it, हमें नहीं पसंद है तो हमें उस जगह को छोड़ के चले जाना चाहिए। We should respect, हमें जो है बड़ों की रिस्पेक्ट करनी चाहिए। Our elders. Throw waste paper. हमें कचरा कहाँ पे, पेपर कहाँ फेंकना चाहिए? Only into dustbin. Next है tick the smiley face if the sentence show good behaviour and the sad face if we shows angry behaviour. आपको स्माइली फेस बनाना है अगर वो सेंटेंस अच्छा बिहेव मतलब आपको अच्छा लगता है, अगर सैड फेस बनाना है अगर वो अच्छा नहीं है तो। When I get angry I shout. जब मैं गुस्सा होता तो मुझे शॉट मतलब मैं चिल्लाता हूँ तो ये गलत है, तो sad face. I don't spit on the road. हमें जो है रोड पे नहीं थूकना चाहिए, सही। तो smiley face. I breathe deeply when I am angry. जब मैं बहुत गुस्सा हूँ तो मैं गहरी सांस लेता हूँ। Smiley face. My clothes and books keep lying on my bed. मेरी जो किताबें और कपड़े जो हैं बेड पे ऐसे ही पड़े रहते हैं, तो sad face. I put my dirty clothes into the laundry basket. मेरे जो गंदे कपड़े होते हैं मैं वो लॉन्ड्री बास्केट में डालता हूँ।
Happy face. सबके आंसर लिखने हैं। Write five sentences on what can you can do to keep your locality clean. आपको फाइव सेंटेंसेस लिखने थे कि आप जो अपने आसपास की जगह को कैसे साफ रख सकते हो। फर्स्ट है रीयूज़ एंड रिसाइकल, मतलब कि आपको कोई भी चीज़ है, पॉलीथीन है, तो उसको रीयूज़ करना चाहिए। रिसाइकल जैसे पेपर्स या हाँ, कुछ भी जो ख़राब हो चीज़ चीज़ें हो जाती हैं उसको रिसाइकल करना चाहिए। अपहोल्ड हाइजीन, मतलब हाइजीन को बक-, बर-, बरकरार रखना चाहिए, हाइजीन रखनी चाहिए। यूज़ यूज़ रीयूजेबल बैग्स, आपको जो लगता है कि बैग्स जिनको हम दोबारा यूज़ कर सकते हैं उसको यूज़ करना चाहिए। वाटर को सेव करना चाहिए। Use और use reusable able beverage containers, आपको जो लगता है कि बेवरेज मतलब कि जो भी मिल्क की बोतल होती है, वाटर बोतल्स होती है, अगर आपको लगता है उस, उसका यूज़ हो सकता है तो उसको आपको सेफ अच्छे से रखना चाहिए। What are the benefits of sharing? Sharing मतलब एक दूसरे से बांटने से क्या अच्छा क्या होता है। Get to know our neighbours, हम जो अपने पड़ोसियों को जान सकते हैं। मेक फ्रेंड्स, दोस्त बना सकते हैं। Reduce the loss of know how, मतलब यह जानने से कि यह काम कैसे करना है, हम इससे भी जान सकते हैं कि हमारे अगर हम शेयरिंग करेंगे तो हमारे आसपास वाले क्या हमारे दोस्त बनेंगे, तो उनसे हमें पता चल जाएगा कि इस काम को हमें कैसे करना है। ये पेपर मैंने आपको बता दिया। अब आप जो है अपनी मिस्टेक्स देख सकते हो कि कहाँ पे आपकी मिस्टेक्स है।